पॉन्टेबर प्राइमिनिस्टर अधरिया सभावती जी राश्पकी जी के अभी भाषन पर दन्यवाद प्रस्टाव पर जो चर्चा चल दही है इस चर्चा में शरीख हो करके मैं आधर्णिय राश्पती जी का आधर पुर्वक धन्यवाद करता हूं आधर्णिय राश्पती जी का अभिनंदन करता हूं आधर्णिय राश्पती जी का दोनों सदनों को संभोधित करते हुए उन्होंने विक्षिद भारत का एक खांका और विक्षिद भारत के संकल्प के लिए एक रोड मेट को पस्तुत किया है देश के लिए उनका जो यो कंट्रिबूशन है जो मारदर्शन है उसके लिए झौर खाँ के लिए ल आरो यहाँ में अन्पे लिए हुई पैसे लिए याम है लगनाव Compare डिए लिए लाouv कोया अपयान newspaper मेसे लिए हैं झुल अपरन के सुद्धिक जा सक beautiful हुट प्यूप पियुकति मीशलोग । हुट पियुकति भी मो Crispy पियुकति मु करमेशौब बूंधू एंग टॉन से हुट करूं टॉन ऐसंगर वॉट प्युकति मीशलोग एंगुट पाउन टॉन आने। हुट इन Prophet जिन्होंने इस चर्चामेस अभी में भी में भी मैं कैसेस कि जिन्होंने इस चर्चा में भाग लिया अपनी चल्पनार के नुशार चर्चा को विस्तार देने का प्रयाज भी किया और इसलिए मैं सदन में हिस्सा लेने वाले सभी आदरिये सदस्यों का धन्यवाद करता है आदरिये सभावति जी यह सदम राज्जों का सदम है बीते दसकों में अनेत बुद्धी जीवियों ने इस सदम से देश को दिशा दी है देश का मापदर्शन किया है इस सदन में अनेत सासी ऐसे है जो अपने व्यक्षिकर्ट जीवन में भी बहुत कुछ शिद्धिया पात्त की हुई है अपने व्यक्षिकर्ट जीवन में बहुत बड़े काम भी किये हुए है और इसलिए इस सदन में जो भी बात होती है उस बात को देश बहुत गंबीरता से सुनता है और देश उसे बहुत गंबीरता से लेता है लेकिन आदर्निय सभावती जी ये भी दुर्भाग्य पूर्ण है इतने महत्पूर्ण सदन में कुछ लोगों का व्यावार कुछ लोगों की वाणी न सिर्फ सदन को लेकिन देश को मिराज करने वाली रहे इस प्रकार की वृत्ती प्रभूत्ती के मानने सदेश्यों को मैं यही कहना पीचर इसके पास था पीचर इसके पास था मेरे पास गुलाल पीचर इसके पास था मेरे पास गुलाल जो भी जिसके पास था उसने दिया उच्छाल और अच्छा ही है जितना पिचर उच्छा लोगे कमल उतना ही ज्यादा खिलेगा अच्छा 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 इसलिए कमल खिलाने में आपका प्रफ्तेश्य प्रोक्ष जो भी योगदार है इसके लिए मैं उनका भी आबार रेक्टे करता हूँ आदेनिया सभापती जी कल दिपक्स के हमारे वरिष्ट साथी आदेनिया खर्येजी ने कहा कि हमने साथ साल में मजबूत बुनियाद बना रहे आज़ा कल आपने कहा और उनकी सिकायक थी कि बुनियाद तो हमने बनाई और फ्रेडिक बोधी ले रहा लेकर ने आदेनिया सभापती जी 2014 में आकर के जब मैंने बारी किसी चीजों को बड़ी गहरायत देखने का प्रयास किया फस्टन इंफर्मेशन लेने का प्रयास किया तो मुझे नज़र आया कि 60 साल कॉंग्रेश के परिवार ने हो सकता उनका इरादा मजबूत बीव बनाने का हो मैं उस पर कोई पिपनी करना नहीं चाहता लेकिन 2014 के बाद आकर के मैंने देखा कि उन्होंने गड़े ही गड़े कर दिये थे उनका इरादा नीम का होगा लेकिन उन्होंने गड़े ही गड़े कर दिये थे और आदनेस अभापती जी जब वो घंडे खौद रहे थे शेचेच दुसक बरबाद कर दिये थे उस समय दुनिया के छोटे छोटे देज भी सभलता के शिखाओं को चू रहे थे आगे बढ़ रहे थे आदनेस अभापती जी उनका तो वो साल इतना अच्छा माहूल था कि पंचायद से लेकर के पार्लमेंट तक कि उन्हीं की दुनिया चलती है इतना देज भी अनेक आशा अपईच्छा के साथ आग बन करके उनका समर्जन करता है लेकिन उन्हों प्रकार की कारशली विक्षित की इस प्रकार का कल्चर विक्षित किया कि जिसके कारण वे एक भी चुनवचिता पर्मनेंट सॉलूशन करने का नगभी सोचा नगभी उनको शूजा नगभी उन्होंने प्रयास किया वे बहुत हो हमना हो जाता था तो चीजों को छू लेते थे तो कनियम कर लेते थे अब भी रागे चले जाते थे समस्याओं का समाधान करना यह उनका जाईत हो था देश की जंता समस्याओं से जूज रही थी देश की जंता देख रही थी कि समस्याओं का समाधान कितना बड़ा लाब कर सकता है लेकिन उनकी प्राइवरिटी जलग थी उनके इरादे अलग थे और उसके कारां किसी भी बात का पर्मेनेंट सुलूशन का प्रयास नहीं थी आज लिए सभापती जी हमारी सरकार की पहचांग जो बड़ी है वो हमारे पुर्शार्ट के कारण बड़ी है एक के बाद उठाएवे कदमों के कारण बड़ी हूँ और आज हम पर्मेनेंट सुलूशन की दिशा में आगे बढ़ते रहे हैं हम एक एक विशे को छूट करके भागने वाले लोग नहीं लेकिन देश की मुल्भूत अवश्यक्ताओं को पर्मेनेंट सुलूशन पर बल देते हुए हम आगे बढ़ रहे हैं आज अड़ी सभापती जी अगर मैं पानी का ही उदारन दो तो वह जमाना था कि किसी गाउं में एक हैंपम लगा दिया तो हपते भर उतका उच्छों में आया जाता था और उस चोके निजम से पानी का काम किया करके गाड़ी चलाई जाती है कल यहां गुजरात का जितर कर रहे थे आप हरान होंगे सबसे ज्यादा शिकों से जितने का उनका जो गवर्वता वैसे एक मुध्यमंत्री एक चहर में पानी की तंकी का उद्वाटन करने जाए और वो ठंपेट पर हेड्लाइन लूस सा यहने समश्याओं का टोकनिजम क्या होता है कैसे ताला जाता है यह कल्चर देश ने देखा है हमने भी पानी की समश्या को सोल जाने के लिए रास्यापना हमने जल सवरचन जल सींचन और पहलू पर ध्यान दिया हमने कैट तरेन अभ्यान से जंता को जोड़ा इतना ही नहीं आजादी के पहले से अब तक हम सर्थार में आने तक तक सिरफ तीन करोड धरों तक मल से जल मिलता था आजणियस सभापती जी पिछले तिन चार साल में आज त्यारा करोड घरों को नल से जल मिल रहा हुआ भानत पानी की समख्या दोहत परिबार की समख्या होती है जीवन में उसके बिना चल नहीं सकता और भविश्य के संभावनाओं को भी देखते हुए हमने उसके समाधान के राश्ते चुने आजए ये सभापती जी मैं एक और विश्य पर भी जाना चाहता हुआ एंपावर्मेंट अब कॉमन फीपर बैंकों का रास्टे करन हुआ था इस बात से हुआ था कि गरीबों को बैंकों का अधिकार मिले अजी बहाने बाजी की जहीं जी लेकिन इस बैंक देश के आधे से अधिक लोग बैंक से जरवाजे तक नहीं पहुँच पाई है हमने पर्मनेंट सॉलूशन निकाला और चंदन एकाउंट का भियान चलाया बैंकों को मोटिवेट किया अन बोर्ड लिया पिछले नव साल में ही 48 करोड जनदन बैंक खाते खोड़े गए इसमें 32 करोड बैंक खाते जुला में और कस्बों में हुए हैं याने देश के गाउं तक प्रगती की मिसाल को ले जाने का प्रयास हुआ कि खड़गे जी शिकायद कर रहे थे कि जो दीजी बार बार कर मेरे चुनावी खेत्र में आते हैं वो कह रहे थे जो लुदिजी आ कर बूर्गी आ जाते हैं मैं जरा खड़गे जी को कहना चाहता हूं मैं आता हूं उसकी शिकायद करने पहले ये भी तो देखो कि करनाटका में एक करोड़ सतर लाग जंदन बैंक अकाउंट फुले हैं इतना ही नहीं उनीके इलाके में कलबूर्गी में आठ लाग से जादा जंदन खाते फुले हैं अब सभाप्रती जी बताईए इतने बैंक के खाते खुल जाए इतना एंपावर्मेंट हो जाए लोग इतने जागरूत हो जाए और किसी का इतने सालों के बार हाता बत हो जाए तो उनकी पिया उनकी पिया मैं समझ सकता हूँ और बार बार उनका दर्द जलगता है और मैं तो एहराम हूँ कभी कभी यहां तक कह देते हैं यह बलीज को हरा दिया अब आपको जनता नदकार दे रही है आपको हता रही है आपका खाता बंड कर रही है और आप रोना यहां रो रहे हो आधनिये सवावती जी जंद्रन आधार मोबाई यह जो त्री शक्ति है और उसने सीधा बारेक बेनिफिक ट्रांसपर उस योजना के तहर पिछले कुछ वर्षों में 27 लाख करोड रुपिया इस देश के नागरितों के बैंक खातों में ट्रांसपर किया है और मुझे खुजिया है इस देश के दो लाख करोड रुपिये से जादा पैसे जो किसी इकोसिस्टिम के दलग हाथों में जाता था वो बच गया है देश की बहुत बड़ी सेवा की है और मैं जानता हूं जिस इकोसिस्टिम के साधरीतों को चेले कपादों को जो दो लाख करोड की एलफी फाइदे मिलते रहते थे उनका चिलाना भी बहुत स्वाभाविक है आदर्णिया फराबती जी अमारे देश में पहले परियोजनाए अटकाना लटकाना अटकाना ये उनकी कारे संसृति का हिस्सा बन गया था यही उनका कारे करने का तरीका बन गया था इमानदार टैक्स पेर की गाड़ी कमाई उस्सानुक्सान होता था हमने टेक्नलोजी का प्रेट्राम तयार किया पी-एम गतिशक्ती मस्टर प्लान लेकर के आए और सोला सोल लेयर में देटा के माध्यम से इंफ्रा सक्टर को प्रोजेस को गति देने का काम हो रहा है जो योजनाए बनाने में महिनों लग जाते थे वो आज सप्ताहों के बीतर बीतर उसको आगे बढ़ा दिया जाता है क्योंकि आधुनिक भारत के निर्मान के लिए इंफ्रा सक्टर का महत्वा हम भली बाती समझते हैं स्केल का भी महत्वा समझते हैं स्पीड का भी महत्वा समझते हैं और टेक्नोलोजी के माध्यम से पर्मानेंट सालुशन और परमानेंट एस्परिशन का ट्रेस्टरेश करना का प्रयाद अधिन है सबाती है कोई भी जब सरकार में आता है को देश के लिए कुछ करने के बादे करके आता है जनका का कुछ बला करने के बादे करके आता है लेकिन तुरब बावनाय व्यक्त करने से बाद बनती नहीं है आप कहेंगे हम ऐसा चाहते हैं हम ऐसा चाहते हैं जैसे कभी कहा जाता था गरी भी अटाओ चार चार बसक हो गया है हुआ कुछ नहीं इसलिए विकास की गती क्या है विकास की नियत क्या है विकास की दिशा क्या है विकास का प्रयास क्या है परिणाम क्या है यह बहुत माइने रखता है शिरब आप कहते रहें कि हम भी कुछ करते थे इतने से बात बनती रही है आज देने सभावतिजी जबकि हम जनता को उनकी प्राथफिक्ताओं के अधार पर उनकी आवश्यक्ताओं और जब जनता की इतनी बड़ी आवश्यक्ताओं के लिए मैनत करते हैं तो हम पर दबाव भी बढ़ता है हमें महनत भी ज़्यादा करनी पड़ती है हमें पड़िश्रम भी ज़्यादा करना पड़ता है लेकिन हमने जैसे महत्मा गांधी जी कहते थे श्रे और प्रेय हमने श्रे का रास्ता चुना है प्रिय लगजा है आराम कर ले वो रास्ता हमने नहीं चुना है महनत करनी पड़ेती कि तो करेंगे दिन रात ठपाना पड़ेगा तो ठपाएंगे लेकिन जनता जनारधन के एस्पिरेशन को चोट नहीं पहुंचने देंगे और उसके एस्पिरेशन खिद्दियों में परिवर्तित हो जाए और देश विकास की आता को पार करें इसके लिए हम काम करते रहेंगे इन सपनों को लेकर के चलने वाले हम लोग हैं और हमने वो करके दिखाया आद इंडेश सभाब अपीजी अब आप देखिए देश आजाज हुआ तब से 2014 तक 14 करोड एलपीजी कनेक्शन थे और लोगों की मांग भी थी लोग सांसोदों के पाथ जाते थे कि हमें एलपीजी कनेक्शन मिल जाए और उस समाए 14 करोड गरों में था डिमांद भी कम थी प्रेशर भी कम था आपको गैस लाने के लिए खर्चा भी नहीं करना पड़ता था आपको गैस पहुंचाने के लिए बहुता है आप भी मज़े में चल्टी भी गाड़ी साम होता नहीं था लोग इंकजाव करते रहते गए लेकिन हमने शामने से होकर के ताय किया कि हर घर को अब बाव की संभावना जानने के बाउचुटी हमारी प्रात्वीक्ता मेरे देश का नागरी था हमारी प्रात्वीक्ता हमारे देश के सामाने लोग थे अब इसलिए हमने बच्ती करोड ची जागा परिवारों के पास गैस कनेक्शन कोहता है नया इंफ्रसेक्टर खाड़ा करना पड़ा धन खतना पड़ा आदेनियत सभापती जी इस एक उदाहां से आप समझ सकते हैं कि हमें कितनी मेहनत करनी पड़ी होगी लेकिन हमने आनंद के साथ संतोस के साथ गर्र के साथ इस मेहनत को किया और मुझे खुशी है कि सामान्य मानवी को उसका संतोस मिला इस से बड़ा एक सरकार के लिए संतोस क्या होगी आदेनियत सभापती जी आजादिक आने लसकों के बाद भी इस देश पे 18,000 से ज़्यादा गाउं ऐसे थे जहां बिजली नहीं पहुंकी थी और ये गाउं अधिक्तर हमारे आदिवासी बस्ती के गाउं थे हमारे पहड़ों पर जिल्दी की गुजार्णा वालों के लोगों के गाउं थे जन्यातिय से गाउं थे नौर्दिस के गाउं थे लेकिन ये उनके चुनाओं के लकीर करने वाले नहीं पत्थर पे लकीर करने वाले लोग हैं हम इस चुनोती पर उठाएंगे हम इस चुनोती पर उठाएंगे और हमने एक नई जिन्दिगी की अनुभूती हुई उनका विकास को हुआ लेकिन सबसे बड़ी बात हुई देश की रवस्ता पर उनका विश्वात बड़ा और विश्वात बहुत बड़ी ताकत होती है जब देश के नागरीकों का विश्वात बनता है तब वो लाखों करोडों गुना एक सामर्थ में परिवर्टित हो जाता है वो विश्वात हमने जीता है और हमने मेहनत की हमें मेहनत पड़ी लेकिन मुझे खुची है कुंदूर दराज के गाउओं को आज़ादी के इतने थारों के बाद नई आशा की किरन दिखाई जी संतोस का भाव प्रगश हुआ और वो आचिरवाद आज हमें मिल रहे हैं आज देनीय सभापति को पहले की सरकारों में कुछ घंटे बिजली आती थी कि कहने को तो लगता थे बिजली आ गई गाउं के बीच में खंबा डाल दिया तो हर साल उसकी समचरी मनाते जेगे पंगानी तारी को घंबा डाला गया आज बिजली पहुंची किना ही नहीं आज हमारे देश में 22 गंटे बिजली देने के प्यास में हम सबल हुए हैं हमें इस काम के लिए नई प्रांस्पिशन लाई ने लगानी पड़ी हमें के लिए काम करना पड़ा हमने सावर उर्जा की और जाना पड़ा हमें रिन्योंवाल एनर्जी का ने शेत्र खोजने पड़े हमने लोगों को कि उनके भाग्य पर नहीं चोड़ दिया कि राजनीत खायद एधाटे की बात नहीं सोची हमने देश का आने वाली कल उजवल बनाने का रास्ता चुना हमने खुद के लिए दबाओ बढ़ाया लोगों की मांग बढ़ने लेगी दबाओ बढ़ने लगा हमने महनत वाला रास्ता चुना और इसके नतीजे आज देश देख रहा है देश उर्जा के खेसों वे संगती की उचाईयों अप्राप्त कर रहा है आदेनी स्वाब अपीजी हमने आजादी के अमरित काल में एक बहुत बहुत हिम्मत भरा कदम उठाया है मैं जानता हूँ यह आसान नहीं है हमें बहुत महनित करने पर और वो रास्ता हमें चुना है सेक्चुरेशन का हर योजना के जो लाभारती है सत प्रतिशत लाभ कैसे पहुंचे सत प्रतिशत लाभारतियों को लाभ पहुंचे बीना रोग तोक के लाभ पहुंचे और मैं कहता हूँ अगर सच्चा पंथ निर्पेक्ता है तो यही है सच्चा सेक्टुलरियम है तो यही है और सरकार उस राह पर बड़ी इमामदारी के साथ चल पड़ी है अमरुत्कार में हमने सेक्चुरेशन का संकल्प लिया है सत प्रतिशत लाभारतियों को लिए पड़ी एक ऐसी नई कारे समस्क्रिप्व को लेकर करके हम आ रहे हैं जो देश में मेरा तेरा अपना प्राया उन सारे भेदों को मिटाने वाला राफ्पा है saturation वाला हम लेकर करके हाई saturation तक पहुंचने का मतलब होता है देद भाव की सारी गुंजाई से खत्व करना जब discrimination रहता है तब corruption को भी संभावना मिलती है कोई कहेगा मुझे जल्दी तो कहता है इतना दोगे तो दूँगा लेकिन सत प्रतिशत जाना है तो उसको विश्वात होता है बले इस महने मुझे नहीं पहुचा तीन महने के बाद पहुचेगा लेकिन पहुचेगा विश्वात बढ़ता है ये तुष्टी करन की आशंकाओं को समाप्त कर देता हूँ खलानी जाती को मिलेगा, खलाने परिवार को मिलेगा, खलाने गाओं को मिलेगा, खलानी बिरादरी को मिलेगा, खलाने पंस संप्रवाबाबा को मिलेगा ये सारी तुष्ठी करन की आसंकाओं को खतम कर देता है स्वार्थ के आधार पर लाब पहुंचाने की प्रवुर्थी को पुरी करा खतम कर देता है और समाच के आखरी व्यक्ति को जो आखरी पंग्ति में खड़ा हुआ व्यक्ति है और मात्मा गांदी जिसकी हमेशा वकालत करते थे उसके अभिकारों के रक्षा इसके अंदर समाहित होती है और हम उसको सुनिशित करते हैं और सबका साथ सबका विकास यह मतलब यही है कि शत प्तिशत उनके हकों को पहुचाना जब सरकार की मसिंद्री का लक्ष हर प्रांग पांत्र अव्यक्ति तक पहुचने का हो तो बेदबाव पक्तबाद तीकी नहीं सकता इसलिए हमारा यह 100% सेवा अभियान सोशल जस्ट्रीस सामाजिक न्याए इसका बहुत बड़ा ससक्त माध्यम है यही सामाजिक न्याए की असली गारंटी है यही सच्ची पंत्र निर्पेक्षिता है यही सच्चा सेकलरिजम है हम देश को विकास का यह मोडल दे रहे हैं जिसमें हित धारत सबको उनके हक में देश हमारे साथ हैं कॉंग्रेस को बार बार देश मतार रहा है लेकिन कॉंग्रेस और उसके साथ ही अपनी साजी जों से बाज नहीं आते हैं और जनता यह देख भी रही है और उनको हर मोके पर सजा भी देती रही है हमारे देश की आज़ादी में अथारा सो सत्तावन से लेकर के साथ अंतर सजिदाम का कोई भी दसक उठा लीजिए हिंदुस्तान का कोई भी भुबाग उठा लीजिए मेरे देश की आज़ादी के लडाई में मेरे देश के आदिवास्यों का योगदान स्वाहिनिम पुष्ठ से भड़ा पड़ा हुआ है जर्व होता है देश को कि मेरे आदिवासी भाईोंने आज़ादी के महत्माई को सम्झा था लेकिन दसकों कर मेरे आदिवासी भाई विकांच से बंचित रहे और विश्वास का सेतु तो कभी बन ही नहीं पाया आशंकाओं से भरी हुई ववत्ता बड़ी और उन नवजवादों के मंड में बार बार शरकारों के लिए सवाल उठते चले गए ordने में नेकिन उन्होंने सही नियत से काम किया होता नेक नियत से काम किया होता आदिवास्यों के कल्यार के प्रती समरपंदाव से काम किया होता तो आज 21 सदी के तीसरे दसक में मुझे इतनी महनद नहीं करनी पर थी लेकिन उजोंने नहीं कि अकल वियारी वाजपाई की सरकार थी पहली बार इस देश में आदी वाज़ियों के विकास के लिए अलग मंत्राले बना पहली बार आदी वाज़ियों की कल्यान के लिए भड़ाई के लिए विकास के लिए अलग बज़ेट की ववस्ता हुई है आदनिये सभापती ही हमने 110 जिलों को आकांखी जिलों के रुप में आडेंटिफाइट लिए जो विकास में पीछे रह गए सामाजिक न्याई जैसे मात्रा का है एम बहुगोलिक रुप से भी जो पीछे रह गए हैं उनको न्याई दिलाना उत्रा ही आवश्त होता है और इसलिए हमने 110 आकांखी जिले और 110 में आदे से अधीक वो इलाके हैं यहां बहूल जन संग्या जन जाती हैं मेरे आदिबाक्षी भाई में रहते हैं तीन करोर से जान्दा आदिबाक्षी भाईयों को इसका सीधा याद मेरा है उनके जीवन में बढ़लावाया है इन शेत्रों में सिख्षा, स्वास्थ, इंफ्रासेक्टर इसमें अभूत्पुर्वत सुधार हुआ है क्योंकि हमने 110 जिलों कर विशेट फोकस किया है उनका regular मॉनिटरिंग कर रहे हैं यहाँ पर हमारे कुछ माननी सदस्यों ने ट्राइबल सब्क्लान की बात को जुक्र किया था मैं ऐसे साथियों करता हूं कि जरा समाई रिकाल करके किसी पड़े लिखे व्यक्ति की मदद लेकर के बैठिये जो बजेट को अध्यन कर सकता है थोड़ा समझा सकता है और आप देखेंगे तो पता चलेगा कि बजेट में इसके तहर दोजार चौदा के पहले की तुल्णा में पांच गुना अधिक रुप्ति हुई है अधनिय सहाथी जी दोजार चौदा के पहले जब उनकी सरकार थी तब एलोकेशन बीस पर्टीस हजार करोड रुप्ये के आथ पास रहता था बात पुरानी बात नहीं है हमने आपकर के इस वर्स एक लाथ विस जार करोड करोड के पास रदान किया है हमने बिते नव वर्सों में हमारे आदिवासी हमारे जन जातिये भाई बेहनों के उजबल भविश के लिए पान सो नए एक लग्या मोडल स्कूल स्विकृत की है और यह चार गुना जादा बड़ोतरी है इतना ही नहीं स्कूलों में टीचर स्टाफ इस बार हमने 38,000 नए लोगों के रिकृत्मेंट का हमने भरती का इस बज़ेट में प्रावधान किया आदी वास्यों के कल्यान के लिए समर्पे हमारी सरकार ने मैजरापको फॉर्स राइट एक की बात की तरफ ले जाना चाहता हूँ आदी वासी परिवारों को चौदा लाख जमीन के पट्टे दिये गए पिछले साथ आड़ वर्सों में हमने साथ लाख नए पट्टे दिये यह बुद्पर्व काम हुआ है हमारे आने से पहले 23,000 सामुदाई पट्टे दिये गए थे 23,000 हमारे आने के बाद 80,000 से अधी सामुदाई पट्टे दिये गए है लिप सिंपथी बता करके आधी वास्यों की खावनाओं के साथ खिलने के बिजाएं अगर कुछ किया होता तो आज मुझे इतनी महनत न करनी पड़ती और यह काम पहले आराम से हो जाता लेकिन यह उनकी प्रावरिटी में नहीं था आधेनिय सभाबती जी इनकी अर्थनीती उनकी समाजनीती उनकी राजनीती गोट बैंक के आधार पर ही चलती रही और उसके कारण समाज की जो बेजिक ताकत होती है स्वरोजगार के खारण देश की आर्थिक गतिविदी बढ़ाने वागा जो सामर्त होता है इन्होंने हमेशा नजर अंदाज कर दिया उनको वो इतने छोटे लगते थे इतने बिखरे हुए लगते थे तो उसका उनको कोई मुल्डे ही नहीं था जो छोटे छोटे काम में जुड़े हुए जो सरोजगार के उपर समाज पर बोजबये मिना समाज में कुछ वैल्यू एडिशन करते हैं उनके प्रति दुर्लक्सक गिया गया छोटे काम में जुटे इन करोलों लोगों को भुला दिया गया मुझे जर्वा है कि मेरी सरकार ने रेडी वाले ठेले वाले खुटपात पर व्यापार करने वाले लोगों की सूले ब्याज के चक्कर में जिनके जीवन तबाह हो जाते थे दिन भर का पसीना ब्याज खोरों के घर जाकर के चुकाना पड़ता था उन गरीवों की चिंता हमने की उन रेडी ठेले पट्री वालों की चिंता हमने की और आदे लिए सभापती जी हमने इतना ही नहीं हमारे दुश्वकर्मा समुदाए जो समाज निर्मान के अंदर एक भुनिका देते हैं जो अपने हाथ से और जार की मदद से कुछले कुछ स्रिजन करते रहते हैं समाज की आवश्यक्तों की बहुत बड़ी मात्रा में पूर्ति करते हैं चाहे हमारा बंजारा समुदाए हो चाहे हमारे गुमंद जाती के लोग है हमने उनकी चिंता करने का का द्रहें प्रिखिशरां कि योडगा हो चीए हम भिश्वकर्मा योडगा हो कि जिसके द्वारा हमने समाय के इन वोगों की मझबूती के लिए काम किया है नों के सामर्थों को बढ़ाने के लिए हम आद्वाब्वांदे जी आप qesehaan पुत्र है इस देश के किसानों के साथ क्या भीती है उपर के कुछ एक वर्ग को समाल लेना और उनी से अपने राजनितिक चलाए रखना यही सिल्सला चला इस देश की किसी की सची ताकत छोटे किसानों में है एक एकड़ दो एकड़ भूमी का वो ब्याब मुश्किल पर है 80-85 परतिशक इस देश का यह वर्ग है इन छोटे किसान उपेशित थे उनकी आवाज कोई सुने वाला नहीं था हमारी सरकार ने छोटे किसानों पर धान के इंद्रिश किया छोटे किसानों को फॉर्मल बैंकिंग के साथ जोड़ा आज साल में तीन बार चीजे पी-एम किसान सम्मान निदी छोटे किसान के ठापने में जमा होती है कि इतना ही नहीं हमने पशुपालकों को भी बैंकों से जोड़ा हमने मच्छुवारों को बैंकों से जोड़ा और उनको भ्याज में रियायत दे करके उनके आ शामर्ष को बढाया ताकि वह अपना व्यौसाय विच्षिक कर सके अपने कॉप पैटन को बज़़ए अपने त पादित की हो माल को रोक करके उची दान मिलने पर बाजार में ले जा सके उठ दिशा में हमने काम किया आदनीय सभापती जी हम जानते हैं हमारे देश के बहुत सारे किसान ऐसे हैं कि जो परसादी पानी पर उनको गुजारा करणा परता है सिंचाई की व्यवस्ता ये पुछली सरकारों ने की नहीं हमने और देखा है कि ये चोटे किसान पानी बरसादी के ब्रों से जीने वाले मोटे अनाज की खेती करते हैं पानी होता नहीं है ये मोटे अनाज की खेते करने वाले किसानों को हमने विशेस्तान दिया हमने यूएन को लिखा कि मिलेटियर मनाई है जुनिया में भारत के मोटे अनाज की एक ब्रांडिंग बने मार्केटिंग बने और उसके सुवचारित रुप से अब इस मोटे अनाज को श्री अन्न के रुपे जैसे श्रीफल का महत्माए है वैसे ही श्री अन्न का महत्माए बने और छोटे किसान जो प्राइदावर करते हैं उनको उची दाम मिलें ग्लोबल मार्केट मिलें देश में क्रॉप पैट्रन में बरिवर्तन आए और इतना ही नहीं यह मिलेट शुपरफूर है कोशन के लिए बहुत बड़ी ताकप है हमारे देश के नई पीडिकों कोशन की समच्चा के समाधान में भी यह काम आए जो मेरे छोटे किसान को भी मजबूत करें हमने फटी लाजर में भी अने एक नए विकल डेवलप किये हैं उसका भी लाब बेज़ा है हमें बड़े कन्विक्शन के साथ मैं मानता हूं कि जब मिरना ये प्रक्रिया में माता और बेहनों की भागेदारी बढ़ती है तो परनाम अच्छे मिलते हैं जल्दी मिलते हैं और निर्धारिज लक्स को प्राप्त करने मादे होते हैं और इसलिए माता बेहनों की भागेदारी बड़े बिन निर्धे प्रक्रियारी में हमारे साथ जुड़े उद्धिशा में महिला ससक्ति करन को लेकर के महिलाओं के नित्वत्म के विकास के लिए हमारी सरकार ने पाठिक का दी है सदन में हमारे एक मानिय सदस्य ने कहा कि महिलाओं को टॉइलेट देने से क्या महिलाओं का फिकास हो जाएगा हो सकता है उनका जान सरफ टॉइलेट पे गया हो उनकी कठिना ही होगी लेकिन मैं जड़ा बताना चाहता हूँ मुझे इस बात का गर्व है और मैं गर्वन उभाव करता हूँ क्योंकि मैं राज्य में रहकर काया हूँ मैंने गाओं में जिन्दी गुजार काया हूँ मुझे गर्व है कि ग्यारा करोड सव ठालए बना करके मैंने मेरी माता और बहनों को इज्जद गर्व दिया है मुझे इस बात का गर्व है हमारी माता और बहनों हमारी बेटियों के जीवन चक्र की तरफ जड़ा नेजर करे हमारी सरकार माता और बहनों के ससकती कंड के लिए कितनी सम्वेधन चिल है उसकी तरफ मैं जड़ा ध्यान आकर जिश्द गर्वना चाहता हूँ और जिनको सिर्फ टॉयलेट पर ही सोच अटक गई थी मुझे जड़ा कान खुल करके सुने ताकि आगे जड़कर यह बताने में उनको सुविरा होगी जर्वावस्ता के दौरान शीश्यू को परस्विक खाना मिले इसके लिए हमने माक्रू बंधना योजना चलाई और इसके लिए फ्रेग्ननसी के समय महिला के बेन खाते में सीधा पैसा जाए ताकि उसको कोशन से उसके घर्व में जो बच्चा है उसके स्वाथ को भी राव हो हमारे हाँ माता मृतिदर, शीशु मृतिदर इस गंबीर समच्छा से मुक्ति का ये कुपा है इंस्टिटूस्टल डिलिवरी हमारे गरीब से गरीब कामिया मा की इंस्टिटूस्टल डिलिवरी हो शीशु का जन्मा अस्पताल में हो इसके लिए हमने धन भी खर्च करना तै किया और व्यापक अभियान भी चलाया और उसके सुफल दिखाई भी दे रहे हम जामते हैं किसी ने किसी मान्ची विकुर्टी के कारण बेटियों को मा के कोफ में ही मारने की प्रवुति बढ़ गई था यह साराज के लिए खर्ण था हमने बेटी बचाओ अभियान चलाया और आज मुझे खुझी है कि बेटे जन्म लेते हैं उसकी तुलना में बेटियों की संक्या बढ़ रगी है यह हमारे लिए संतोस का मिशे है हमने बेटियों की रख्षा का काम किया है बेटी जब बड़ी होकर स्कूल जाएं और सौचाले के अभाव में पांचवी छिप्टी कच्छा में आते आते स्कूल छोड़ दें हमने उस चिंता को भी दिखिया और स्कूलों में बच्चियों के लिए अलग टॉलेट बढ़ाएं तेकि मेरी बच्चियों को स्कूल छोड़ना न पड़े यह हमने चिंता की बेटी की सिख्षा जारी रहे और इसलिए हमने सुकन्या सम्रुद्धी योजना जिसमें अधिक ब्याद दे करके बेटियों को सुरक्षित शिख्षा की ववस्ता का प्रभिंद्ध किया ताकि परिवार भी उनको कोट साहन दे बेटी बड़ी होकर अपना काम करने के लिए बिना गारंटी मुद्रा योजना से लोग ले सके अपने प्यारों पे खड़ी हो सके और मुझे खुशी है कि मुद्रा योजना के लाभार्तियों में सत्तर प्रतिसद हमारी माताएं बेटिया हैं हमने एक काम किया है मा बनने के बाद भी नौकरी जारी रख सके इसके लिए मात्रुत्व अवकात में हमें वृद्जी की है वो डेवलप कंट्रियों से भी कभी कभी जादा है ये कामन में किया है, बेटियों के लिए हमने साइनी स्कूल खोल दी है, आधनिया सभापती जी, आप तो स्वयम साइनी स्कूल के विद्धारती रहे हैं, बेटियों को वहाँ एंट्री नहीं थी, वो काम भी हमने कर दिया, आज साइनी स्कूलों में मेरी बेटिया पड़ रह नहीं सबला है वो सेना में जाना चाहती है अपसर बनना चाहती है हमने हमारी बेटियों को सेना के दर्वाजे भी खोल दिये हैं और आज गर्व होता है शिया चिन में मेरे देश की कोई बेटी बेटी को गाँ में कमाई के अफसर मिले और इसके लिए हमने विमेंग सेल्फ हेल्फ ग्रूप उसको एक नई ताकत भी वैल्य एडिशन किया और बैंकों से मिलने वाली उनके रगम ने बहुत बड़ा इजाभा किया और इसलिए वो भी हमने उनकी प्रगति के लिए हमारी माताओं बेटियों को बेटियों को लकडी के दूए से जिन्दगी में मुसीबते जेल ली न पड़े इसलिए हमने उजवला योजना से देश का कनेक्शन दिया हमारी माताओं बेटियों को पीने का पानी के लिए जूजना न पड़े दो जो चार-चार किलमबिटर कर जाना न पड़े हमने नल से भल पानी पहुचाने का अभियान चलाया ताकि मेरी माताओं बेटियों को बेटियों को बेटियों को अंधेरे में गुजारा न पड़े इसलिए हमने सवभाग्य योजना से ऐसे गड़ी परिवारों तक बिजली पहुचाई बेटि मा बेहन कितनी ही गंबीर बिवारी हो लेकिन कभी बताती नहीं है उसको चिंता रहती है कि कहीं बच्चों पे कर्ज हो जाएगा परिवार पर बोज हो जाएगा वो पीरा सहती ह है अपने बच्चों को अपनी बिमारी के विशे में नहीं वताती है उन मात पावों पहनों को आयुश्मान कौर दे करके अस्पताल में बड़ी से बड़ी बिमारी से मुक्ति का रास्ता हमने ठोल दिया है आदरिया सवापती जी बेटी का संप्ति पर अधिकार हो इसलिए हमने सरकार के तरफ से जो आवाज देते हैं उसमें बेटी के राइट को निश्चित किया उसके नाम पर प्रपर्टी करने का काम किया हमने महिला सतक्ति करन के लिए हमारी माता और बेनों को जो भी खोटी बोटी बचत करने मुसीबत जेल करके बचत करना माता और बेनों का स्ववाव होता है और वो घर में अनाच के डिपे में पैसे रख करके गुजाना करती है उस मुसीबस में निकालके हमने उसको जन्दन के खाते दे लिए पैसा जमा करें इसकी बहुत सा करके और आदने सभाबती जी इस बजेट शत्र के लिए तो गर्व की बात है कि बजेट शत्र का प्रारम महिला राश्पती के द्वारा होता है और बजेट शत्र का विदीवत प्रारम महिला वित्क मंत्रि के हमसार प्रहूता है देश में ऐसा चैयोग पहले कभी नहीं आया जो आज आया है और हमारों को प्रयास रहेगा कि ऐसे सुभाउसर आगे भी देखने को मिले अधिनिये सभापती जी कि जब देश को अधुलिक होना है नए संखल्कों को पार करना है तो हम साइंस और टेकनलोजी के सामर से कोण नकार नहीं सकते हैं साइंस और टेकनलोजी के मात्मा को हमारी सरकार भली बाकी समझती है लेकिन हम तुकुड़ों में नहीं सोचते हैं हम तोकनियम में नहीं सोचते हैं हम साइंस और टेक्नलोजी के तरफ से देश को आगे बढ़ाने के लिए हर दिशा में काम कर रहे हैं सारवत्रिक प्रयास कर रहे हैं अने कि इनिशेटिव ले रहे हैं और इसलिए बच्पन में साइन्टिफिक टेप्रावें डेवलप करने के लिए अटल टिंकरिंग लेप यह ग्यानिक सोच के अंदिरमान के लिए स्कूल के लेवल पर बच्चों को हमने अवसर भिया उससे थ कर अथी प्रगति की है तो उसको वह वाईव बंदल मेले ताकि वह टेक्नलोजी में कंवर्ट करने के लिए वह इनोवेशन काम आजाए इसके लिए हमने बिज्ञान की इस प्रगति का प्रणाम हमने नीकिया बडली स्पेस के छेत्र में अब प्राइवेट भागीदारी का हमने सपना पुरा किया और मुझे खुसी है मेरे देश के नवजवान आज प्राइवेट सटलाइट छोड़ने की ताकत रखते हैं ये साइंस और टेक्ल अलजी से जुड़ी ही है उतने युनिकॉन की संख्या में आज हम दुनिया में तीसरे नंबर पर पहुंच गए हैं आज ये सभापती जी आज ये देश घर्व करेगा कि सरवाजिक पेटन इनोवेशन और दुनिया के बाजार में टिकता है पेटन ये सबसे अधिक पेटन रिजिस्टर करना में आज मेरे देश के नौजवान आगे आ रहे हैं आजने सभापती जी आधार ती ताकत क्या होती है वो हमारी सरकार ने आके दिखा दिया और आधार के जुड़े हुए जो विद्वान लोग है उन्होंने भी कहा है कि आधार के महत्वकों टेक्नोलोज है हमने देखा है कि कोविड के काल में कोविड प्रेटफॉर्म 200 करोड वेक्सिनेशन और सट्रिफिके कोविड का आपके मोबाईल पर जिदिने सेकंड आज आता है लेकिन दुनिया को अचंबा तब हुआ कि भारत अपनी वेक्सिन लेकर के आ गया है कोविड दुनिया के लोग अपनी वेक्सिन हमारे यहां पर बहुत बड़ा मार्केट था बेचने के लिए भाती-भाती के प्रेशर करते थे आर्टीकल लिखे जाते थे पीवी में इंटर्यू दिये जाते थे सेमिनार किये जाते थे इतना ही नहीं मेरे देश के बैज्ञानिकों को बदराम कर के लिए उनको निचाँ दिखाने के लिए कंवक्त क्रेयां तक मेरे तुलिएक देश के वैज्ञानिकों ने आज दुनिया में जिसको स्विक्र की मली है इसी ब्यक्सिन से मेरे देश वाच्यों का ही नहीं देर्सों देर्सों के लोगों कि आवेश रखता हुआ है। ये विज्ञान के फिरोधी लोग हैं। ये स्टेपनोजी के मेरोधी हैं। आवेश रखता हुआ है। आवेश रखती जी ये विज्ञान के फिरोधी है। ये टेक्नोजी के फिरोधी है। हमारे बैज्ञानिकों को बजणाम करने का कोई मुका नहीं कोड़ी। फार्मसी की दुनिया में हमारा देश एक टाकत बन के उपर रहा है। दुनिया की फार्मसी का हाप बन रहा है। हमारे नव जवान नए नए इनोवेशन कर रहे हैं। उसको बजणाम करने के रास्ते खोज रहेंगे लोग। उनको देश की किंता नहीं है। अपने राजनीतिक उठापदक की जिंता हो। यह दुर्बात है देश का। आदनीय सभापती जी आज बाली में था जी ट्वेंटी देश के समों डीजिटल इंडिया इंको समझने के लिए लागाई रहते थे। सक्सेस को पुरी दुनिया ने प्रभाविश्ट किया है। डीजिटल लेंडेल में आज इंडिस्तान दुनिया का लीडर बना हुआ। आदनीय सभापती जी हमें खुसी आए आज सो करोर से जादा मोबाईल फोन मेरे देश वास्यों के हाथ में है। अगर्ण ये सभापती की एक समय था हम मोबाईल इंपोर्ट करते थे आज गर्वा है मेरा देश मोबाईल एक्सपोर्ट कर रहा है। इस तकनीक को आज देश बहुत तेज गती से अपना रहा है। उसका विस्तार कर रहा है। ड्रोन इसका उस्तमाल सामान ने जिवन में हो। सामान नागरी की बलाई हो। हमने पॉलिसी में वो बढ़्लाव किया। और दवाईयां दूर सुदूर इलाकों में द्रोन से पहुंचाने का काम आज मेरे डेश में हो रहा है। साइंस और टेक्नोलोजी के महत्मय को। आज खेत में मेरा किसान द्रोन की ट्रेनिंग लेकर के खेती में ड्रोन का क्या उस्तियों हो। आज मेरे गाउं में दिखाई दे रहा है। चीयो स्पेशल सेक्टर में हमने दरवाजे खोल दिये। ड्रोन के लिए एक पुरा नया विकास का विस्तार करने का अउसर हमने कर दिया। आज देश में UN जैसे लोग चर्चा करते हैं कि दुनिया में लोगों के पास अपने पास जमीन के घर के माली करना हक नहीं। यूइन की चिंता है दुनिया भारत ने त्रोन की मदद से स्वामित्व योजना से गाओं में गड़ों में उसका नक्षा और माली की हद दिने का काम किया है। उसको कोड़ कटेरी के चक्करों से और कभी गरबंद हो कोई आकर के कब्जा करना ले सुरप्षा का ऐसाथ दिया है। हमने टेक्नोलोजी का भरपूर प्यास पॉमन में के लिए करने की इस दिशा में सभलता पाई है। आज देश टेक्नोलोजी के खेत्रत आदुने एक विक्सित भारत के सपने में उसका महत्मा हैं जबते हैं। और इसलिए हुमन डिस और जबलप पर इनोवेशन इसका महत्मा है बहुत है। और इसलिए दुनिया की एक मात्र फ्वरंसिक साइंस उनिवर्सिटी हमारे देश में है। हमने गती शक्ति उनिवर्सिटी बना करके इंफ्रस्रक्टर के दुनिया में एक नई पहल की है। हमने एनर्जी उन्यूवर्सिटी बना करके आज देश लिन्यूबल एनर्जी के ख्षेपल में एक नया जम्ट लगाएं अभी से हमारे नौजवान तयार हो कुछ दिशा में हम कार रहे हैं बना व मरें हमारे कजिसमा karışату ओखिया करके एंजिनेर्स के तरब साइंस के तरब नफ़त कमरे में कांगरेस ने अपने शासन काल में कोई कमी नहीं रखी है। साइंस और हो टेकनोलोज़्य को समान देने में हमारे कार रोकल्य को एक कमी नहीं रखी यह हमारा रास्ता है आदेनिये सभाबती जी यहां रोजगारगी पीचर्चा हुई नहीं हरान हो कि जो अपने आपको सबसे लंबे हमें समय तक सार्वजनिक जीवन का दावार करते हैं इनको यह मालूम नहीं है कि नौकरी और रोजगार में फर्क होता है जिनको नौकरी और रोजगार का फरक समझ नहीं है वो हमें उपदेश दे रहे हैं आदेनिये सभाबती जी नए नए ने नेरेटिव घणने के लिए आदिया दूरी चीजों को पकर करके जूट फ्यावाने के प्रयास हो रहे हैं बिते नौव वर्ष में अर्थ ववस्ताहों का जो विस्तार हुआ है नए सेक्नस में रोजगार की नए संभावनाय बनी आज ग्रीव एकॉनोमी में देश जिस प्रकार से आगे बढ़ रहा है उसने ग्रीन जोब की बहुत बड़ी संभावनाय धरती परुतार करके दिखा ही है और और रफिक संभावनाय बनी हुई है ओनी एक डिजिटल इंडिया के विषितार्स हैं अध्युष todavía शेत्र आज सर्विस सक्टर में के डिजिटल इंडिया एक नई बिलंदी पर है कि पंच लाख कोमन सर्विस सेंटर क्योंद में दो दों पाज़ पाज लोग रोजी रोटी कमाते हैं अर्दूर शुदूर जंगलों के छोटजे छोटे गांगे कोमन सरविस वे आज हमारे देश की आवस्थ सेवाएं गांगे लोगों को एक बटन पर उप्लब्द हो ये ववता हुई है डिजिटल एकोनोमी ने अनेक नए रोजगार के संभावनाय पैदा की आदेंडिये सभावती जी नब्वे हजार रजिस्टर स्टाक रफ इसने भी रोजगार के नए द्वार खोने हैं अप्रई से नमंबर 2022 के एक करोर से अधिक लोग जोड़े दे हैं एक करोर से अधिक लोग आधरनिये सभावती जी आत्म निर्वर भारत रोजगारी होज़ना इसके जरिये साट लाग सदीक नए करमचारियों का लाब हुआ है आत्म निर्वर भारत अधियान के एक हमने अपने उद्यमियों के लिए स्पेस डिपेंस ड्रॉन माइनिंग कॉल अनेक शेत्रों को खोला है जिसके कारण रोजगार की संभावना में नई गती आई है और देखिए हमारे नवजवानों ने इन सारे कदमों का आगे आ करके अउसर लिया उठाया है उसका फादा आदेने सभावती जी रक्षा के खेत्र में यह देश आप मनिरभर बने यह देश के लिए बहुत आवश्यक है मुझे खुसी है कि रक्षा के खेत्रा आप मनिरभरता का अमिशन लेके हम कदें आज साड़े तिन सो से जादा लीजी कंपनिया रक्षा के खेत्रे में आई है और करीब करीब एक लाग करोड़ रुप्य का एक्सपोर्ट रक्षा के खेत्रे में मेरा देश कर रहा है और अपुत्पुर्वर रोजगार इस खेत्रा में भी पैदा हुए है आदनिय सभापती जी रीटेल से लेकर के तुरिजम तक हर शेक्टर का विश्तार हुआ है खादी और ग्रामोद्योग मात्मा गांधी के साथ जो विवत्ता जुड़ी हुई है खादी ग्रामोद्योग भी डूओ दिया था आजादी के बाद सर्मादी खादी ग्रामोद्योग के रेकॉर्ड तोरने का काम हमारे कार्पर्ण में हुआ है वकित्ट री इंफार्सक्चर्च हो रा है पू регॉट हो ताह हो रोड का काम होता हो पूट का का होता हो एरपूर्ट का कामहोगता हो प्रढमत्री ग्रामचन्र की मेरती नहीं बंती हो यह व्यूंट है हुशन noi oh इंघ से लेकर के समीत तक हर किसी के लिए रोजगार के नए आँसर कारण और उसे के कारण यूथ विरोधिन नीति ले करके चले हुए लोगों को आज यूथ नकार रहा है और यूथ के भाई के लिए हम जिन नीतियों को ले करके चलब है इसको आज देश शुकार कर रहा है आजने सभापती जी, यहां भी यह भी कहा गया आजने सभापती जी, यहां यह भी तैया गया कि सरकार की यूजनाओं को ले कि अनके नामों को ले दरके आपती उज़ाए कुछ लोगों को ये भी परिशानी है कि नामा में कुछ संस्क्रिक परच है इसकी भी परिशानी आदेंडिया सभावती जी मैंने किसी अखमार में पढ़ा था हमें कोई वेरिफाइट तो नहीं किया है और रिपोर्ट कह रही थी 600 जितनी सरकारी योजनाएं सिरफ गांदी नहरूप परिवार के नाम पर है आदेंडिया सभावती ही किसी कार्चम में अगर नहरूजी के नाम का उल्लेख नहीं हुआ तो कुछ लोगों के बान खड़े हो जाते है उनका लभू एक नम धरम हो जाता है कि नहरूजी का नाम क्यों नहीं दिया कि आधने सभावती जी मैं बहुत आफिर होता है कि चला भाई हमसे कभी छूट जाता होगा नहरूजी का नाम और छूट जाता होता होगा हम ठीक भी कर लेंगे तो जो देश के पहले प्रजानमत्री थे लेकिन मुझे यह समझ नहीं आता है कि उनकी पीड़ी का कोई व्यक कि क्या सर्मिंद्धी है सरनेम रखने से क्या सर्मिंद्धी है इतला बड़ा महां व्यक्तिक्वा अगर आपको मंजूर नहीं है परिवार को मंजूर नहीं है और हमारा हिसाम मांगते गाते हो आदेनियस सभापती जी कुछ लोगों को समझना होगा यह सद्यों पुराना देश सामान मानवी के पसीदे और पुर्षांटे बना हुआ देश है जन जन की पीडियों की परंपरा से बना हुआ देश है यह देश किसी परिवार की जागीर नहीं है हमने मेजर द्यान चंजी का नाम पर खेल रत्त का पुरुषकार कर दिया अन्नमान में नेताजी सुबाद के नाम पर स्वराट के नाम पर हमने बीपों का नाम करन किया हमें गर्व हो रहा है नेताजी सुबाद भोज के योगिदान के लिए देश गर्व करता है हम गर्व करते हैं इतना ही नहीं जो रोग आये दिल हमारे देश की सेना को नीचा दिखाने का मोका नहीं जोड़ते हमने इन दीपों को परमविर्ट चकर प्राप्त करने वारे शेनानियों के नाम कर द आने वाली सद्रियों तक कोई हमालाई की च्षोटी एक विक्ति के नाम को मेरे दिख समो मेरे प्रम्वित चकर विजेता मेरे देश के सेनानियों के नाम कर दिया है हमारी सजल यह हमारी भक्ती है अर उसको लेकर के हम चलते हैं लागरिएश और अर इससे आपको तकलीब है और तकलीब व्यक्त भी हो रही है हटरी की तकलीब व्यक्त करने के रास्ते अलग होंगे हमारा रास्ता है सकारात्मा कभी-कभी अब यह सदन है एक प्रजाइसे राज्यों का महात्मा है हम पर ऐसे भी आरोप लगाए जाते हैं कि हम राज्जियों को परिशान करते हैं आधनीय जभापती जी मैं लंबे और से जग राज्जी का मुख्यमंत्री रह करके आया हूँ फेटरलिजम का क्या महत्वा होता है वो बली बाती समझता है उसको जी करके आया है और इसलिए हमने कोपरेटिव कमपटिटिव फेडरलिजम पर बल दिया है आओ हम सरदा करें हम आगे बड़ें हम सहयोग करें हम आगे बड़ें उस दिशा में चले हैं हमें हमारी नीत्यों में national progress का भी जियान दखा है और regional aspiration को भी address किया है national progress and regional aspiration इसका perfect combination हमारी नीत्यों में दिखा है क्योंकि हम सम्भ मिलकर के 2047 तक एक विक्सिव भार्व का सपना पूरा करने कattan के लिए चल पड़े है लेकिन जो लोग आज विपक्स में बैटे हैं उन्होंने तो राज्यों की अधीकारों की धज्जियां उड़ा दी ज़रा मैं कच्चा चिठाच खोलना चाहता हूँ ज़रा इत्याद उढ़ा करके देख लीजिए वो कौन पार्टी थी वो लोग कौन सक्ता में बैटे थे जिन्होंने आर्टिकल 356 का सबसे ज़्यादा दुरुप्यों किया 90 बार 90 बार सुनी हुई सरकारों को गिरा दिया कौन है वो कौन है जुनोंने किया कौन है जुनोंने किया कौन है जुनोंने किया कौन है जुनोंने किया एक प्रदान मंत्री ने आर्टिकल 356 का पचास बार उप्यों किया आजी सेंचूरी कर दी वो नाम है श्रीमति इंद्रा गांधी का पचास बार सरकारों को फिरा दिए केरल में आज जो लोग इनके साथ खड़े हैं जड़ा याद कर लीजिए थोड़ा बार माइक लगा दीजिए केरल में वाम पंती सरकार चुली गई जिसे पंडित नहरू पसंद नहीं करते थे कुछी कालखन के अंदर चूनी हुई पहली सरकार को जर्ट पर आज आप महाँ खड़े हैं आपके साथ क्या हुआ था जड़ा याद कीजिए आधनिये सभापती जी जड़ा डियम के के मित्रों को भी पताता हूँ कमिल नाड़ू में एम जी आर और करुणा ने जीजे से बिग्जजों की सरकारे उन सरकारों को भी इनी कॉंग्रेस वालों ने परकात कर दिए एम जी आर की आत्मा एम जी आर की आत्मा देखती होगी आप कहां खड़े हो यहां पर पीशे बैठे हैं इस सदन के बरिष्ट्र सदस्या और जिनको मैं हमें से एक अधर ने लेता मांता हूँ सिमान शरत पहार जी उन्नी सो असी मैं शरत पहार जी गायू पैत्ता जिस पैति चालिश साल के दिए एक नवजवान मुखमिंत्री महरत लगी सेवा करने के लिए निकला था उनकी सरकार को भी गिरा दिया देए और आज वो बहार आज वो बहार ने नेता को उन्होंने पर के साथ क्या किया यहां कुछ लोगा आज कपड़े बढ़ें होंगे नाम बढ़ला होगा जो तीशों की सूतना के अनुदा नाम बढ़ला होगा लेकिन कभी वो भी उनके साथ थे और इन्टी आर की सरकार को और वो तब वो तबीयत के लिए अमेरिता गए थे अपने बढ़ाने का प्रियास कि है कि ये कांग्रेस की राजनीटी का स्वर था तो आधर ये सबापती जी अक्वार निकालके देख लिजिए हर अखबान लित्ता था राजव्णों को कॉंग्रेस के दब्थर बना दिये गए हैं राजारे कौटर में जार्खन में एंडिये के पा यूपियों को शपत के लिए बुला लिया था 1982 में हर्याना में बाजपाः देविलाल के पास प्रीप पूल उनका एग्निमेंट था उसके बावजुद भी गवंदर ने कॉंग्रेस के सरकार के लिए निमतन कर दिया था ये कॉंग्रेस के पाफ और आज आज देश को गुम् कि मैं एक बात को जानना चाहता हूं मैं एक दंबीर विशाई को और अब ज्यान देना भी चाहता हूं मातुकुर्ण विशाओं को मैंने सपर्थ किया है और आज देश में आर्थिक नित्यों की जिनको समझ नहीं है जो 2400 घंटे राज नित्य के सिवागुद सोथते नहीं कि ग्री जनको सार्वजनी जीवन का काम डीता है उनोने यार्थनित्य निद्य को अनर्थनित्य प्रिवर्थिति करो कि मैं उनको छेतामरी देना चाहता हूं और मैं सदन की गंबिर्ता के साथ उन से कहना हूं कि अपने रिस्पेक्टिव स्टेट को जाके समझाएं कि ये गलत रास्ते पर न चले जाए हम अमारे परोष के देशों का हाल देख रहे हैं कि वहाँ पर क्या हाल हुआ है अनाप सनाप कर्ज लेकर के किस प्रकार के देशों को डुबो दिये आज हमारे देश में भी तकानि लाप के ल वाला खेल आने वाला देखेगा ये कुछ राज्यों ने अपनाया है वह उनका तो तबाह कर देंगे देश को भी बरबाद कर देंगे अब देश अब कर्ज के तले दपते जा रहे हैं ये देश आज दुनिया में उनको कर्ज देने के लिए कोई त्यार नहीं है ये मुसीबतों से गुजर रहे हैं दलों के विशे में एक दूसरे के प्रती पिकाटिपनी हो सकती है लेकिन देश की आर्थिक सहथ के साथ खिलवार मत कीजिए आर्थिक सहथ के साथ खिलवार मत कीजिए आप ऐसा कोई पांप मत कीजिए जो आपके बच्चों के अधिकारों को चील लें और आज अपना मोच कर लें और बच्चों के नसीदना बरबादी छोड़के चले जाए ऐसा करके नहीं जाएं आज आपको पॉलिटिकली सूट कमेंड़ तो देखा एक सरका एक मुख्यमेंत्री ने बयान दिया कि भाई आप ठीक है मैं तो नेने करता हूँ अभी मुझे कहाएगी दो आजार तीस बतीस के बाद आएगी जो आएगा वो बुक्तेगा क्या कोई देश ऐसे चलता है क्या लेकिन ये जो वृत्ती बन रही है वो बहुत चिंता का विशह है आदरिये सभापती जी बेशी आर्थिक सहथ के लिए राज्जों ने भी अपनी आर्थिक सहथ के समझ में डिसिप्लीन का रास्ता चुनना पड़ेगा और तभी जाकर के वे राज्ज भी इस विकात की या मुचाना चाहते है आदर सभाजी जी 2047 में यह देश विक्षित भारत बने यह हम सबका संकल एक सचालिस करोर देश वाज्यों का संकल अब देश पीछे मुर करके देखने को त्यार नहीं है देश लंबी छलांग मारने को त्यार है जिनकी दो वक्त की रोटी का सपना था उसको अपने अड्रेस नहीं किया हमने उसको एड्रेस किया है जिसको सामाजिक न्याई के पेख्षा थी जो आपने अड्रेस नहीं किया हमने अड्रेस किया है जिस असके अवसरों को तलासता था उन अवसरों को प्लब्द कालने के लिए हमने अनेक कदम उठाएं और आज बेद देख रहा है एक अकेला कि तुनों को भारी पुड़ रहा है एक अकेला कि तुनों को भारी पुड़ रहा है अरे नारे बोलने के लिए भी नारे बोलने के लिए भी तुनकों बदल घर्रा कुरता है तो भी यह बोलता है जनके पर जावाद की जबाद की आदिने प्रश्ण के पारण चलाओं देश के लिए जीता हूं देश के लिए कुछ करने के लिए नित्या हुआ हूं और इसलिए राज नितिक खेल खेलने वाले लोग अंग के अंदर वह होकला नहीं है वो ठूंड रहे हैं बचने का रास्ता खोज रहे हैं अगर्णियत सभापती ज अधिके मारत रस्फश बासंड को रास्त्राश्वती जी के प्रेश्ट बाशंड को इस सदन के अंदर अभी विश्ञशन करते हुए दहनिवाज करते हुए आपका तीयाफाल येश्ट करते हुए अब दिवात वाथ को भाप का क्या है जोगी, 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 जोगी झाल झाल